लोडोसो दृष्टी-ाइस के इन फोकस प्रोग्राम में आप थभी का स्वागत है आज का हमारा विशेय तंबनदित है भारत की सुरक्षा से भारत की सुरक्षा के लिए जो टकनीक है तकनीक के अलावा जो हमारी बॉर्डर या फिर बॉर्डर से बाहर सुरक्षा के उपायो को अपनाए जाने के लिए एक सिस्टम है उसको हम अप्ग्रेड कर रहे हैं अप्ग्रेड करने का मतलब हम नए तरीके के हतियारों का विकास भी कर रहे हैं आत्मरक्षा के लिए ही सही और नए तरीके की जो भी मिसाइल सो सकती हैं उनको डेवलप कर रहे हैं हाली में एक ऐसा गया है और यह सफल परिक्षण है किस तरह से भारत के लिए उपयोगी हो सकती है इसकी रेंज क्या है इस अगनी सीरीज में कौन-कौन सी मिसाइल शामिल है चुकि आपने कई सारी भारत की जो रक्षा सिस्टम है उसमें अलग-अलग मिसाइलों के बारे में सुना होगा और प पी रखा गया है इसका विकास किस ने किया है डियाइडियो ने डियाइडियो सेक्षिस्पुली टेस्ट न्यू जनरेशन बैलिस्टिक मिसाइल अगनी प्राइम ऑफ ओडिशा के तट से थोड़ा सा दूर एक दूइप का नाम आता है अब्दूलकलाम दूइप तो वहाँ इस श्रिंखला में और कौन-कौन सी मिसाइल का विकास किया गया है किस तरह से कारगर हैं कितनी उप्योगी हो सकती है निश्कर्च क्या है और एक सवाल प्रारंभिक परिक्षा में मिसाइल टकनीक को लेकर के पूछा जा सकता है जीएस पेपर 3 विज्यान एवं तकनीक और सुरक्षा इस खंड से जुड़ जाता है इसका अलाव प्रारंभिक परिक्षा में भी महतपूर है हलाकि सेविल सेवागी प्रारंभिक परिक्षा वो हो चुकी है लेकिन अग्जाम्स में भी important है चर्चा में इसलिए है क्योंकि भारत का एकी कृत मिसाइल विकास कारिक्रम जो चल रहा है उसमें एक नई पीड़ी की परमारू सक्षम बैलिस्टिक मिसाइल शामिल की गई है जिसमें जो शब्द है वो बहुत इंपॉर्टेंट है परमारू सक्षम बैलिस्टिक मिसाइल यानि कि यह जो मिसाइल है यह परमारू हथियार या पेलोड को ले जाने में सक की जाती है तो उसे पेलोड कहते हैं उसको वजन में नाप करके तै किया जाता है कि मिसाइल की कितनी पेलोड या उतना भार उठाने की चंटा है इसका नाम है अगनी प्राइम इसका तफलता पूरा परिक्षण पूरा हो गया है ऑडिशा के तट से दूर अब्दुलकलाम लोगों का सवाल आ रहा है कि PDF मिले या नहीं तो उसमें जो टेलिग्राम का लिंक है आपको वहाँ दे दिया गया है तो जा करके आप वहाँ से PDF ले सकते हैं अभी जो भी अगर अपडेट नहीं उनको भी अपडेट कर वा दिया जाएगा तो आप सारी PDF वहां कि जगह लेगा अगणी वन सीरीज की जगह लेने के लिए इसको बनाया गया है और उससे बहतर ही इसको बताया गया है तो अगणी वन की जो रेंज है 300 किलो मीटर तक पताई जाती है इसके अलावा कुछ और मिसाइले भी है जैसे प्रित्वी 2 जिसकी रेंज साल 300 किलिमीटर है इसके अलावा अगनी 2 अगनी 3 अगनी 4 बैलेस्टिक मिसाइले भी जो सामरिक बल है कमान में उसमें शामिल की गई है अब इन मिसाइलों पर हम आगे थोड़ी सी औ मिसाइल इस तरह से उसको एक नाम दिया जाता है तो अगनी प्राइम या अगनी पीस को कहा गया है मिसाइलों के अगनी वर्ग का एक परमाडू सक्षम नई पीड़ी का एक उननत संस्करण है 2000 किलोमेटर तक इसकी अधिक्तम मारक सीमा बताई गई है दो चलवाली कनस्तरी क्रित मिसाइल है सब्द का क्या मतलब हुआ कंटेनर राइस देक्तरी के से कहें तो आपने देखा होगा जो भी मिसाइल होती है उनको किसी ट्रक के पीछे रख करके इस तरह से ले करके जाया जाता है जब 15 अगस्ते 26 जनवरी वाली रैली होती है उसमें आपको ऐसे ट्रक देखने को मिलते हैं जिसमें उसके पीछे के लंबा सा कंटेनर लगाए उसमें मिसाइल्स लगी हुई है या वो मोबिलाइज किया जा सकता है इसको यहाँ से वहां ले जाया जासकता है तो इसमें ही मिसाइल को रखकर करके फिर हम लांच भी कर्क्ते है तो रेलवे से भी लॉंच किया जा सकता है सडख से भी लॉंच किया सकता है या फिर किस दूसरे स्थान पर अगर ले जाना हो ले कर के भी जा सकते हैं इसका जो वजन है अगनी थी जाई से 50 सीजदी कम रखा गया है इसके अलावे इसमें नए गाइडेंस और प्रपल्शन सिस्टम भी लगाए गये हैं जो अगनी फोर और फाइब के आसपास आते हैं इसका विकास किस ने किया है एक प्रशने बन सकता है तो डियाइडियों ने इसे निर्मित किया है मद्यम शर्णी की बैलिस्टिक मिसाइल है इसको MRBM कहा गया है अगनी चार और अगनी पास जो मिसाइले हैं उसी की तकनीकी प्रगति इसमें भी शामिल है यानि उसी तरीकी मार करने वाली वाली मिसाइल है परफिस टू परफिस इसके अलावा रोड मोबाइल और फोस इंधन वाली मिसाइल है यह अन्य मोबिलिटी भी मौजूद है उपयोग किस तरह से किया जाना है अगनी प्राइम में प्रणोधन प्रणाली लगाई गया है और नेविगेशन और मार्दर्शन प्रणाली लगी ह भी है अगनी 5 को देखे तो अगनी 5 के साथ भारत चीन और पाकिस्तान जैसे देशों के खिलाफ मजबूत प्रतिरोध छंता को हासिल करता है जहां अगनी 5 की बात आती है उसकी रेंज लगबक 7000 किलोमेटर से अधिक बताई गई है जिसकी रेंज में चीन जैसे कई सारे द के तौर पर इसका इस्तिबाल कर सकते हैं और हमला होने पर प्रति उत्तर दे सकते हैं तो मिसाइल अक्षा प्रणालियों के खिलाफ अधिक्तम गतिशीलता और सटीक हमले हो सकते हैं और सटीकता के मामले में इसको काफी बहतर बताया गया है अब चुकि अगनी श्रीष से जोड़ी हुई है तो अगनी श्रिंखला का विकास कैसे हुआ इसका एक बार क्रम समझ लें तो उन्नी सो अस्ती के दशक में जो हमारे पूरू राश्टपती और मिसाइल मैन कहे जाते हैं डॉक्टर एपी जी कलाम उनके नेतरत में एकिकृत निर्देशित मिसाइल विकास कारिक्रम जिसकी आपने शुरू में चर्चा की इंटी ग्रेटेड गाइडेड मिसाइल डेवलप्मेंट प्रोग्राम को शुरू किया गया और मिसाइल श्रंखला में अगनी मिसाइल उसको भी यहां पर विक्सित किया जाना प्रार्म कर दिया गया अब इस प्रोग्राम को भी अगनी प्रिशूल नाग और आकाश ये चार नाम है ये पांच नाम है तो इन पांचों को आप पटना लिख करके याद कर लिजे अब अगनी श्रिंखला का विकास में जो अन्य पांच मिसाइल है च्छटी विकसित की जा रही है और अभी के लिए हम कहें तो अगनी सिरी प्रथम चरण के साथ दो चरणों वाली मिसाइल है जिसकी श्ट्राइक रेंज 700-1200 किलिमीटर तक है और यह 1000 किलोग्राम का पेलोड ले जा सकती है उसके बाद आती है अगनी टू दो चरणों वाली बैलेस्टिक मिसाइल है मारक शंता 2000-3000 किलोमीटर तक बताई गई है और मध्यम दूरी की बैलेस्टिक मिसाइल है और 1500 किलोग्राम तक का पेलोड ले करके जा सकती है अगनी फोर को देखेंगे तो इसकी रेंज 4000 किलोमीटर के आसपास है यह भी मध्यम दूरी की ही बैलेस्टिक मिसाइल है शुरुवाती परिक्षण इसका 2011 में किया गया था और 1000 किलोग्राम तक पेलोड लेकर के जा सकती है इस सीरीज की सबसे उन्नत मिसाइल वरतमान में जो हमारे पास मौझूद है वह है अगनी फाइब एक थोस इंदन वाली इंटर कॉंटिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल कैसी मिसाइल से होती है जो लांच करने पर पहले और इसका पहला परिक्षर 19 अप्रेल 2012 को वीलर दीप से किया गया था इसी सिरीज में अगनी 6 का भी विकास हो रहा है जो कि तक उसके बाद आएगी जो की चाड़े 300 किलो मेटर जाएगी फिर अगनी वन चर्चा कर ली 700 प्लस निर्भय मिसाइल 800 प्लस किलो मेटर अगनी टू 2000 प्लस अगनी 3 3200 अगनी 4 4000 किलो मेटर तक वही बात प्लस की बात लगा दी गई है और अगनी 5 अगर आप अगनी 5 की अगनी 5 अगनी 5 अगनी 5 अभी के लिए जो बाहर है सब के पास पब्लिक डोमेंड में वह मौजूद है अब आते हैं सवाल पर निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए पहला अगनी प्रायम हवा से हवा में मार करने वाली बैलिस्टिक मिसाइल है दूसरा अगनी 5 एक ठोस इंधन वाली अंतर महादुई पी बैलिस्टिक मिसाइल यानि कि ICBM है इन में से कौन सा कथन तही है आपको कमेंड बॉक् के शुक्रिया